So hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज के video में क्विकली आपको डिफरेंसेस समझा रहा हूं InnovEyes and CustomEyes technology के बीच में। एंड ये वीडियोस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते जा रहे हैं क्योंकि मैं आजकल देख रहा हूं बहुत ज्यादा मिसलीडिंग एंड marketing वाला कंटेंट CustomEyes के अराउंड डाला जा रहा है। तो क्या रियलिटी है CustomEyes की, आज की video में सारा आपको समझाने वाला हूं। अब देखिए, InnovEyes जो है ये बेसिकली एक Ray Tracing LASIK वाली technology है। Ray Tracing LASIK को वर्ल्ड में पहली बार लॉन्च करा गया है 2024 में Alcon के द्वारा। इससे पहले ray tracing LASIK technology world में एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। लेकिन जो CustomEyes है ये एक Wavefront-Guided LASIK वाला ऑपरेशन है। Wavefront-Guided LASIK operation जो है वो ऑलरेडी पुरानी मशीन्स में अवेलेबल है। तो Alcon में भी ऑपरेशन कर सकते हैं, J&J में भी ऑपरेशन कर सकते हैं, Zeiss की मशीन में भी ऑपरेशन कर सकते हैं। और अब ये Wavefront-Guided वाला ऑपरेशन Schwind ने भी अपनी मशीन में लॉन्च कर दिया है और उसको नाम दिया है CustomEyes। सो CustomEyes कोई नई technology नहीं है, बस Schwind ने अब Wavefront-Guided वाला ऑपरेशन अपनी मशीन में भी लॉन्च करा है और उसको एक नया नाम देके उसका थोड़ा सा marketing करा जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, यूएस एफडीए का सेफ्टी अप्रूवल। InnovEyes की जो LASIK machine है EX500 और InnovEyes का जो सॉफ्टवेयर है, दोनों यूएस एफडीए से सेफ्टी के लिए अप्रूव्ड है। जबकि CustomEyes की जो LASIK machine है Schwind अमारिस 1050 वाली और जो CustomEyes का सॉफ्टवेयर है, दोनों यूएस एफडीए से अप्रूव्ड नहीं है। तो क्वेश्चन ये आता है कि यूएस एफडीए अप्रूवल की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है? हम यूएस या अमेरिका में थोड़ी रहते हैं, हम तो इंडिया में रहते हैं। देखिए, जब एक technology को यूएस एफडीए का सेफ्टी अप्रूवल मिलता है तो उस technology की एक मार्केट में क्रेडिबिलिटी बनती है। हमारे डॉक्टर्स का और पेशेंट्स का उस technology में जो कॉन्फिडेंस है वो 10 गुना ज्यादा बढ़ जाता है। क्योंकि देखिए, जब technology पूरे वर्ल्ड में लॉन्च होती है तो अमेरिका वाले या यूएस वाले उस technology को अपनी कंट्री में लॉन्च नहीं होने देते। पहले उस technology पे अमेरिका वाले अपनी खुद की रिसर्च करते हैं, यूएस एफडीए वाले अपने ट्रायल्स करते हैं, अपनी क्लिनिकल स्टडीज करते हैं, और जब तक उनको 100%, 100% तसल्ली नहीं हो जाती कि ये technology बिल्कुल सेफ है, तब तक वो अपनी कंट्री में अपने सिटीजन्स के लिए उस technology को लॉन्च नहीं होने देते। तो आप ये देखेंगे कि पूरे वर्ल्ड में technology पहले लॉन्च होती है और अमेरिका में technology लेट लॉन्च होती है, क्योंकि वहां पे यूएस एफडीए वाले अपनी एक्स्ट्रा रिसर्च करते हैं। तो जब एक यूएस एफडीए का अप्रूवल मिलता है किसी technology को, उस technology की क्रेडिबिलिटी और उस technology पे कॉन्फिडेंस हमारा बढ़ जाता है कि जो technology मैं अपने पेशेंट्स के लिए यूज कर रहा हूं वो सबसे हाईएस्ट सेफ्टी की है और सारी टेस्टिंग होके इसको एफडीए का अप्रूवल मिला है और इसको लॉन्च करा गया है। अच्छा, दूसरा Schwind वाले कहते हैं कि भाई हम तो जर्मन कंपनी है, हमें यूएस एफडीए से कोई मतलब नहीं है, हम तो सीई अप्रूवल से मतलब रखते हैं। देखिए ऐसा नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया Schwind की कुछ मशीन्स एफडीए से अप्रूव्ड हैं, लेकिन Schwind की LASIK मशीन और CustomEyes को अप्रूवल नहीं मिला। और साथ ही साथ बाकी मशीन्स आप देखिए, Alcon जर्मनी की मशीन है, एफडीए अप्रूव्ड है, Zeiss जर्मनी की मशीन है, एफडीए अप्रूव्ड है, नाइडेक जापान की मशीन है, एफडीए से अप्रूव्ड है। तो ऐसा नहीं है कि Schwind को एफडीए अप्रूवल चाहिए नहीं, प्रॉब्लम यह है कि Schwind को एफडीए अप्रूवल मिल नहीं रहा यूएस एफडीए से, because उनकी technology में कुछ शॉर्टकमिंग्स हैं। तो अगर मेरे पास ये चॉइस है कि मैं अपने पेशेंट्स के लिए एक एफडीए अप्रूव्ड technology use करूं या नॉन एफडीए अप्रूव्ड करूं, तो मेरी चॉइस हमेशा एफडीए अप्रूव्ड रहती है, क्योंकि इसमें सेफ्टी की कोई टेंशन नहीं है। और ये जो सारे ऑपरेशंस हैं ये छोटे-छोटे बच्चों में करे जाते हैं, चश्मा हटाने के 18 से 30 साल के बच्चों में करे जाते हैं। सेफ्टी में हम कहीं भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते। तो ये सेकंड पॉइंट है कि ये InnovEyes technology एफडीए से अप्रूव्ड है और यहां पे एफडीए अप्रूवल नहीं है। अब देखिए क्या होता है कि जिसके पास जो मशीन होती है ना, वो डॉक्टर कहता है कि मेरी मशीन बेस्ट है। तो Alcon वाले जो हैं वो अपनी मशीन के फीचर्स बताते हैं, Schwind वाले जो हैं वो अपनी मशीन के फीचर्स बताते हैं कि भाई सेवन डी ट्रैकिंग है, one zero five zero fast laser है, ये है वो है। लेकिन एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। जब भी technology वर्ल्ड में लॉन्च होती है ना, तो technologies को कंपेयर करा जाता है और कंपेयर करके उनके जो रिजल्ट्स होते हैं उनको जर्नल्स में पब्लिश करा जाता है। तो वर्ल्ड में तीन स्टडीज हुई हैं, ये तीनों मैं स्क्रीन पे लगा दूंगा। तीन स्टडीज हुई हैं दुनिया में जहां पे EX five hundred Alcon की मशीन को Schwind one zero five zero Schwind की मशीन से कंपेयर करा गया है और तीनों स्टडीज में Alcon की मशीन जो है वो सुपीरियर आई है कंपेयर टू Schwind मशीन।
ये स्टडीज मैं लगा भी दूंगा, आप इनको देख भी सकते हो। तो डेटा भी ये कह रहा है कि Alcon की मशीन Schwind की मशीन से सुपीरियर है। अब इसके आगे आप जो मर्जी बोलते रहो, मेरे पास सेवन डी ट्रैकिंग है, मेरे पास फास्टेस्ट है, ऐसे तो दस फीचर्स यहां पे हैं जो यहां पे नहीं है, दस फीचर्स यहां पे हैं जो यहां पे नहीं है, वो नहीं है important. Real life case studies क्या कहती है, रियल लाइफ डेटा क्या कहता है, जो स्टडीज हुई हैं जहां पे दोनों को हेड टू हेड कंपेयर करा गया है, उसमें क्या रिजल्ट आया। तो तीन स्टडीज हुई हैं और तीनों में Alcon वाली मशीन जो है वो सुपीरियर आई है। अच्छा, InnovEyes वाला ऑपरेशन और CustomEyes वाला ऑपरेशन, ये दोनों सर्जरीज फ्लैप के साथ भी करी जा सकती है एंड फ्लैप लेस भी करा जा सकता है। अब किसको कौन सा ज्यादा सूट करेगा वो हम रिपोर्ट्स को देख के पेशेंट को सजेस्ट करते हैं। अच्छा, दूसरा आप एक बहुत सिंपल चीज कर सकते हो, आप गूगल पे जाके ray tracing LASIK versus wavefront guided LASIK बस टाइप करके कंपेयर कर लेना। तो ये मैंने टाइप भी कर दिया है, ये मैं दिखा देता हूं गूगल के क्या रिजल्ट्स हैं। आप देख सकते हो गूगल ने साफ-साफ कह दिया है कि जो ray tracing LASIK technology है वो कई गुना ज्यादा सुपीरियर है Wavefront-Guided LASIK technology से। तो उम्मीद करता हूं इस video से आपको और क्लैरिटी मिली होगी कि कैसे कैसे technologies अपग्रेड हो रही हैं, कैसे कैसे हम लोग नए नए ट्रीटमेंट्स वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। हाँ, लेकिन थोड़ा बहुत जो मिसलीडिंग marketing चल रही है उसके अराउंड मैं थोड़ा सा इस video में आपको क्लैरिटी देना चाहता था। तब तक के लिए thank you very much for watching this video and I will be back soon.